नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने Examvat में। खासकर बात करूं जेएनयू के लिए सबसे विश्वसनीय YouTube चैनल, जहां से पढ़ने के बाद काफ़ी सारे स्टूडेंट आज जवाहरलाल नेहरू University में अपने सपने बुन रहे हैं, अपने सपनों को पूरा कर रहे हैं। 2020 की शुरुआत से खासकर कोविड के दौरान एक आरंभ हुए और आज हज़ारों बच्चों को मदद करके देश के टॉप विश्वविद्यालयों तक पहुंचाने में हमने एक कोशिश की एक छोटी सी। और आज इस सेशन में हम बात करेंगे उसी जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय की, जहां का मैं भी एक छोटा सा पुष्प हूं, एक विद्यार्थी हूं। दूसरी अगर मैं बात करूं जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय का, आपको यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक यानी प्रशासनिक भवन जो है वो आप मेरे पीछे देख पा रहे होंगे। ये प्रशासनिक भवन वही भवन है जिसको आपने कुछ आंदोलन का हिस्सा बनते हुए देखा होगा। आपने देखा होगा कि कैसे स्टूडेंट्स का जो जो एक डिस्कशन होता है, कई बार जब छोटे-छोटे जो इश्यूज़ को लेके मुद्दे उठते हैं तो लोग यहाँ तक कहा जाता है कि एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक की सीढ़ियों तक जो आंदोलन पहुँचा वो महीनों चलता है। और ये आ, मैंने भी देखा 2020 में जब जेएनयू के अंदर फ़ी हाइक वाला इशू हुआ, फ़ी बढ़ाने के विरुद्ध विरोध में हम लोग जब प्रोटेस्ट कर रहे थे, अराउंड फोर मंथ वो पूरा प्रोटेस्ट चला था एंड फाइनली जाके वो फ़ी वापस लेना पड़ा एड, एडमिन को। दूसरी चीज़ अगर हम बात करें जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय की, तो देश का एकमात्र विश्वविद्यालय है पूरे इंडिया का जहां सबसे सस्ती एजुकेशन मिलती है आपको। सबसे सस्ती एजुकेशन, रहना खाना आपको सबसे अफोर्डेबल प्राइस में अगर कहीं मिलता है तो वो एकमात्र यही विश्वविद्यालय है। यहाँ की एक सेमेस्टर की फीस कुछ सौ रुपये, दो सौ के आसपास रहती है। मैक्सिमम तीन सौ से ऊपर किसी भी कोर्स की फ़ी नहीं होती है यहाँ पे, अगर हम बीटेक को छोड़ दें तो। उसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे अन्य कोर्सेज की बात करते हैं, चाहे वो बीए हो, बीए अपने आप में यहाँ खास है, अपने आप में यूनिक है, मास्टर्स अपने आप में यहाँ का यूनिक है। अगर हम बात करते हैं अदर कोर्सेज की, पीएचडी करना यहाँ से अपने आप में एक बड़ी उपलब्धि मानी जाती है। ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कहीं ना कहीं आपको इस चीज़ों से कनेक्ट करती होंगी, आपको जेएनयू आने के लिए प्रेरित करती होंगी। आपकी प्रेरणा का क्या स्रोत है ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन अगर आप अपने सपने बुनना चाहते हैं, आप एक ऐसे घर से आते हैं जहाँ पे आपके पेरेंट्स आपके ऊपर बहुत पैसा खर्च नहीं कर सकते हायर एजुकेशन में, प्लीज़ कम टू जेएनयू। दूसरे रास्तों की तरफ जाने की ज़रूरत नहीं है। और भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटी हैं जो आपको जेएनयू देता है, जो अन्य विश्वविद्यालयों में आपको नहीं मिल पाएंगे। चलिए बिना रुके बात करते हैं, इस एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक से बाहर आते हैं और हम चर्चा करेंगे यहाँ के फीस स्ट्रक्चर पे बात करेंगे, यहाँ के एडमिशन प्रोसेस की बात करेंगे। हम जानेंगे यहाँ पे कि बैचलर करके क्या होता है, मास्टर्स के बाद क्या आपके चेंजेस आएंगे और पीएचडी के बाद कैसे प्रोफेसर बनते हैं, क्यों यहाँ से आज भी सबसे ज़्यादा आईएएस बनते हैं, उन सब के पीछे के कारण भी जानेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो don't forget to like share and subscribe the Examvat. साथ ही साथ आप telegram channel हमारा जरूर ज्वाइन कर लें। अगर आप जेएनयू की तैयारी कर रहे हैं तो Examvat से बेहतर प्लेटफॉर्म आपको नहीं मिलेगा। Join the Examvat official right now, Telegram channel है हमारा, उससे जुड़ जाइए ताकि आपको सारे के सारे अपडेट मिल जाएं यूजी, पीजी और पीएचडी से रिलेटेड भी, क्योंकि ना तो Examvat ऑफिशियल ज्वाइन करने के आपसे पैसे ले रहे हैं और ना ही सब्सक्राइब करने के आपके पैसे लगेंगे। खैर, अब बिना रुके हम आते हैं मुद्दे पे, जो हमारा मेन मुद्दा है आज का, उस पर हम चर्चा करते हैं। चर्चा करते हैं आज इस विषय की कि जो चीज़ें खासकर हमारे जेएनयू से हमें मिलती हैं, खासकर जो जेएनयू हमें देता है, उसकी अगर हम बात करें यहाँ पे तो वो क्या है, वो अपने आप में खास कैसे है। चलिए जानते हैं जेएनयू को थोड़ा करीब से। अब सबसे पहले हम बात करते हैं जेएनयू के अंदर होने वाले कोर्सेज की। एंट्री लेवल की अगर हम बात करें साथियों, तो यहाँ पे एंट्री लेवल जो है वो आपका होता है बीए एंड बीएससी में। आप इन दो कोर्सेज में एडमिशन ले सकते हैं। बीएससी भी यहाँ पे केवल और केवल एक सब्जेक्ट में अवेलेबल है, वो है आपका आयुर्वेदा बायोलॉजी। उसके अलावा किसी दूसरे सब्जेक्ट में बीएससी यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। दूसरी चीज़ की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे जो बीए है वो भी आपकी कोई पॉलिटिकल साइंस में नहीं होती है, वो यहाँ पे आपकी होती है लैंग्वेज कोर्सेज। यानी कि अगर आप यहाँ पे आते हैं तो आपको फॉरेन लैंग्वेजेस पढ़नी होती हैं, यानी कि विदेशी भाषाओं का अध्ययन करना होता है। अगर हम बात करें यहाँ लैंग्वेजेस की, कुछ टॉप लैंग्वेजेस की बात करें तो यहाँ पे कुछ नाम है, जापानीज लैंग्वेज जैसे आपका है, इसके अलावा आपका यहाँ चाइनीज़ लैंग्वेज का भी अपना एक नाम है। साथ ही साथ आप देखेंगे यहाँ पे कोरियन, कोरियन लैंग्वेज यहाँ पे देश का सबसे बेस्ट सेंटर अगर कहीं है तो वो जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में है और कहीं नहीं है। अगर हम बात करें यूरोपियन लैंग्वेजेस की, तो यहाँ पे कुछ और लैंग्वेजेस आपको पढ़ने को मिलती हैं। आपको जर्मन पढ़ने को मिलता है, आपको यहाँ पे फ्रेंच पढ़ने को मिलता है, साथ ही साथ आप स्पेनिश भी पढ़ सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें आपसे तो यहाँ आपको पढ़ने को मिलता है रशियन, और रशियन के साथ साथ एक अगर हम और चर्चा करें, थोड़ा और आगे अगर हम जाएं रशियन के अलावा, तो आपको यहाँ पे कुछ ऐसी लैंग्वेजेस भी पढ़ने को मिल जाती हैं जो कि कहीं ना कहीं अरब वर्ल्ड से संबंध रखती हैं, जिसमें आपका पर्शियन आ जाता है, एक तो आपका पर्शियन आ जाता है, फिर आपका पश्तो आ जाता है, ठीक है। इसके अलावा आप यहाँ पे अरेबिक को भी पढ़ सकते हैं। अब मान लीजिए आप इनमें से किसी भी बीए के कोर्स में एडमिशन नहीं ले पाते हैं तो यहाँ पे कुछ सीओपी भी अवेलेबल हैं, ठीक है, सर्टिफिकेट प्रोग्राम भी अवेलेबल हैं जो आपके यहाँ पे पश्तो में होते हैं। लेकिन यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो फेमस है वो आप जानते हैं हिब्रू लैंग्वेज है, जो कि इजराइल की लैंग्वेज है, वो यहाँ पे सबसे ज़्यादा फेमस है, ठीक है। हिब्रू जो लैंग्वेज है वो यहाँ की सबसे ज़्यादा फेमस है, तो लोग मोस्टली इस लैंग्वेज में एडमिशन लेते हैं। इंडोनेशियन में है और भी बहुत सारे डिप्लोमाज यहाँ पे होते हैं। तो ये बात हुई कोर्सेज की, उन कोर्सेज की जो कि आपके बीए में अवेलेबल हैं। अब हम बिना रुके चर्चा कर लेते हैं कि भाई साहब अगर हम बीए में एडमिशन लेते हैं तो क्या हमारे फ़ायदे हैं, क्या हम जापानीज पढ़ के हमें किस तरह के जॉब्स मिलते हैं, उन पर थोड़ा सा एक प्रकाश डाल लेते हैं। लेकिन उससे पहले ये जान लें कि इसका एडमिशन कैसे होता है, ठीक है। एडमिशन जान लेते हैं। एडमिशन की अगर हम बात करें तो एडमिशन पहले जेएनयू अपना खुद का एग्जाम लिया करता था, जिसे हम जेएनयू डबल ई के नाम से जानते थे। एक एग्जाम होता था जेएनयू का, जेएनयू डबल ई करके, पहले ये जेएनयू डबल ई के नाम से जाना जाता था, लेकिन अभी अगर आप 2022 से देखें यानी 2022 से देखें, JNU double E change in CUET। So JNU double E जो है वो CUET में बदल चुका है और CUET जो है ये आपको एडमिशन का अपॉर्चुनिटी देता है जेएनयू में। अगर आप देखें यहाँ पे, अगर आप यूजी में आना चाहते हैं तो आपको दो पेपर देने होते हैं, जिसमें पहला जो पेपर होता है वो आपका साथी होता है इंग्लिश का। इंग्लिश कंपलसरी है इसके अंदर, अगर आप इंग्लिश का पेपर नहीं देते हैं तो आप जेएनयू के लिए एलिजिबल नहीं है। दूसरा आपको जनरल टेस्ट देना होता है जिसके अंदर आपको 300 मार्क्स का पेपर होता है, वो फेस करना होता है। इन दोनों को मिला के आपकी कट ऑफ बनेगी, उस कट ऑफ के बेस पे आप जेएनयू के अंदर एडमिशन ले पाएंगे बीए में। ठीक है, तो ये तो हो गया आपका बीए वाला पॉइंट कि अगर बीए में आपको आना है तो आप क्या करेंगे। ठीक है, अब मैं चलता हूँ कि बीए के अंदर जो लैंग्वेज कोर्सेज हैं उनके अंदर पढ़ने के बाद एक एवरेज बताऊं मैं तो जो पैकेजेस हैं जापानीज जैसी लैंग्वेजेस में वो 7 से 8 लाख रुपए पर एनम होता है। ठीक है, 7 टू 8 लाख पर एनम होता है, यानी प्रतिवर्ष आप 7 से 8 लाख रुपए और पैकेज 10 लाख से ऊपर भी जाते हैं, इस साल भी गए हैं। तो अगर बात की जाए 10 से 12 लाख रुपए आप एक बीए करके अगर अर्न कर पा रहे हैं तो इज़ not bad. एक नॉर्मल बीए करने से कहीं ना कहीं बेहतर है कि अगर आपका इंटरेस्ट है लैंग्वेज में तो ज्वाइन the JNU and एक अच्छा खासा बैकअप आप अपने लाइफ में डेवलप कर पाते हैं। जेएनयू जैसा ही लैंग्वेज के लिए एक और University है जिसका नाम है EFLU। अब मैं बिना रुके यहाँ पे मैंने आपको एक ब्रीफली बता दिया मैं लैंग्वेज के अंदर लैंग्वेज वाइज क्या-क्या पैकेजेस हैं जिन लोगों के 10 से 12 लाख के प्लेसमेंट हुए हैं। मैं कोशिश करूंगा उन्हें Examvat के प्लेटफॉर्म पे लेके आऊं और उनके साथ इंटरव्यू कंडक्ट करूं और आप जान पाएं कि क्या स्ट्रेटजी रहा, किस तरह से वो लोग उन, आ, उस लेवल तक पहुंचे कि देखिए सबको नहीं मिलता है, 2 या 3 लोग होते हैं क्लास में या 5 लोग होते हैं टॉप मोस्ट जिनको इतना पैकेज मिल पाता है 10 से 12 लाख का, लेकिन उनके पीछे क्या स्ट्रेटजी रहा, कैसे उन्होंने इन चीज़ों को किया, क्या कोई प्रीवियस तैयारी माइंड में थी उनको लेके, बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम उनके साथ डिस्कस करेंगे। डेफिनेटली हम आपके साथ, आ, उनको लेके आएंगे अपने प्लेटफॉर्म पर, बताएंगे आपको कि कैसे उन्होंने इन चीज़ों को तैयार किया है। ठीक है, तो उससे जानने के लिए Examvat से जुड़े रहें। आगे मैं बात करता हूँ यहाँ पे, अब थोड़ा सा चर्चा कर लूँ फीस स्ट्रक्चर का। अब जेएनयू के अंदर अगर आप आना चाहते हैं, बहुत सारे पेरेंट्स मुझसे पूछते हैं कि सर जेएनयू के अंदर अगर हम जा रहे हैं तो हमें कितना पैसा लेके जाना होगा। तो फीस स्ट्रक्चर के नाम पे जेएनयू के अंदर आपको पता है कि सेमेस्टर होते हैं। ठीक है, अगर हम सेमेस्टर्स की बात करें तो आप सेमेस्टर वाइज अगर देखेंगे चीज़ों को तो जेएनयू के अंदर जो सेमेस्टर्स हैं, एक अगर सिंपल आप फर्स्ट सेमेस्टर में आप एडमिशन ले रहे हैं तो आपके फर्स्ट सेमेस्टर का जो मैक्सिमम फी होता है वो 165 से ले, 165 होता है एवरेज एक फीस। ठीक है, यानी आप एक सेमेस्टर में आप उतना पैसा खर्च कर रहे हैं जितना आपका एक दिन का शायद पॉकेट मनी भी उससे ज़्यादा होता होगा। लेकिन यहाँ पे 165 में इंडिया का कोई भी दूसरा University आपको वो स्थान नहीं देता है जो जेएनयू दे रहा है। दूसरी चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट, आप हॉस्टल्स में जब जाएंगे जब आप हॉस्टल्स की बात करते हैं तो हॉस्टल के अंदर आपका जो फीस स्ट्रक्चर है वो आपका मोस्टली मैस बिल होता है। अगर हम सिक्योरिटी अमाउंट को छोड़ दें तो मैस बिल जो है वो आपका पर मंथ लगभग इन दिनों साढ़े तीन हज़ार के आसपास आता है। इसमें अगर आपका तीन लाख से कम का इनकम है आपके पेरेंट्स का, तो आपको जेएनयू की तरफ से एमसीएम मिलता है, जिसका वैल्यू होता है टू थाउजेंड पर मंथ, यानी आप अपनी जेब से खर्च करते हैं लगभग पंद्रह सौ रुपये महीना। और ये दिल्ली के अंदर इससे सस्ता कुछ नहीं मिलेगा। दिल्ली के अंदर तो छोड़िए, आप इंडिया के अंदर भी इससे सस्ता कोई University नहीं ढूंढ पाएंगे। अब दूसरी अगर मैं बात करता हूँ आपसे, एमसीएम वाला पॉइंट हो गया, हॉस्टल वाला पॉइंट हो गया। हॉस्टल लगभग लगभग सबको मिल जाता है, बहुत कम स्टूडेंट्स ही होते हैं जिनको हॉस्टल नहीं मिलता है। यहाँ पे भी डिपेंड करता है साथियों कि आप पी वन कैटेगरी से हैं या पी टू कैटेगरी से हैं। अगर आप पी वन कैटेगरी से हैं तो आपको हॉस्टल बहुत जल्दी मिलेगा, पी टू कैटेगरी से हैं तो आपको टाइम लगेगा। मैं आपको इसका भी डिफरेंस समझा देता हूँ, पी वन और पी टू क्या होता है। पी वन एंड पी टू के बीच में एक बेसिक सा डिफरेंस है। पी वन वो स्टूडेंट है जिसका ट्वेल्थ दो हज़ार बाईस में हुआ है या दो हज़ार तेईस में हो रहा है, ये लोग आएंगे पी वन कैटेगरी में और इनके लिए जेएनयू की टोटल अस्सी परसेंट सीट्स रिजर्व होती हैं। दूसरा आता है साथियों आपका पी टू कैटेगरी। अगर हम पी टू कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पे जो अब सवाल आता है वो ये आता है कि पी टू कैटेगरी कैसे होगी। तो पी टू कैटेगरी में क्या होता है कि आपके लिए टोटल ट्वेंटी परसेंट सीट्स रिजर्व रहती हैं, यानी कि अगर आप स्टूडेंट हैं आ, किसी भी कोर्स में आप ऑलरेडी बैचलर कर रहे थे, आप मास्टर्स कर रहे थे, लेकिन आपको लगता है कि मुझे लैंग्वेज पढ़ना चाहिए, तो आपका welcome है जेएनयू में, कोई रोक टोक नहीं। आपकी उम्र कितनी है मैटर नहीं करता है, कोई क्वेश्चन मार्क नहीं लगाएगा। आप तीस साल एज है तो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं जेएनयू को। यहाँ पे twenty percent seats P two category के लिए रिजर्व हैं। अगर आपका गैप फाइव ईयर से ज़्यादा है तो हॉस्टल मिलने के चांसेस लगभग लगभग जीरो हो जाते हैं। अगर आपका कंटिन्यू गैप ईयर पाँच साल का है तो मैं बात कर रहा हूँ। तो ये सारी चीज़ें आपने समझ ली होंगी। सीट्स लगभग हर सेंटर में थर्टी नाइन के आसपास हैं, कुछ सेंटर्स में फिफ्टी प्लस हैं, सबसे ज़्यादा रशियन में है अराउंड सेवेंटी के आसपास है, सेवेंटी के अराउंड है, सिक्सटी नाइन सीट्स हैं कुछ उसमें रशियन में। बाकी जो सीट्स हैं वो आप देख सकते हैं यहाँ पे थर्टी नाइन फिफ्टी इस तरह की सीट्स हैं लगभग लगभग सेंटर्स में। तो आप जान पाएंगे कि बीए के अंदर एडमिशन लेना कितना टफ है कहीं ना कहीं, और कहीं ना कहीं एक University जिसके अंदर कुछ सौ सीटें हैं उसके लिए हजारों लाखों फॉर्म अप्लाई होते हैं, CUET का पार्ट होने की वजह से कहीं ना कहीं संख्या बढ़ेगी, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जो कट ऑफ है वो भी बढ़ेंगी, तो नाइन्टीज कट ऑफ जाना, नाइन्टी परसेंट कट ऑफ जाना बहुत आम बात हो जाएगी। पिछले साल भी कुछ कोर्सेज की थी और इस साल भी रहेंगी, ninety percent plus cut off रहना आम बात हो जाएगी अब, ठीक है। तो ये पी वन पी टू वाला जो हॉस्टल के अंदर रूल है ये साथियों आपका पीजी में भी अप्लाई होता है, केवल यूजी में नहीं, ये पीजी में भी अप्लाई होता है, लेकिन ये सीट्स वाला इशू नहीं है। सवाल वहां पे हॉस्टल वाला है कि हॉस्टल आपको पी वन और पी टू कैटेगरी के हिसाब से ही मिलेगा, आपके पास कोई दूसरा तरीका नहीं है। आपके मन में बहुत सारे सवाल भी होंगे, आपको मुझसे लेके भी सवाल होंगे, बहुत सारे स्टूडेंट मेरी क्वालिफिकेशंस को लेके भी सवाल करते रहते हैं। उन सारे सवालों के मैं जवाब आप कमेंट कर सकते हैं, आपसे मैं बिल्कुल डिस्कस करना चाहूँगा, because कई बार मैंने देखा है कि स्टूडेंट जेएनयू से आप क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, उसके ऊपर मैं बात करूंगा एक दिन।
दूसरी, दूसरा पॉइंट जो है, आपके खुद के मन में अगर कोई सवाल है जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय को लेके, आपको कोर्सेज को लेके कोई सवाल है, कमेंट करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ इस, इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। आपको कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है आपके मन में साथियों, तो आप Examvat ऑफिशियल जरूर ज्वाइन करें, क्योंकि वहाँ पे सारे के सारे अपडेट आपको मिल जाते हैं। Examvat ऑफिशियल जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप उसे ज्वाइन कर लें टेलीग्राम पे जाके। साथ ही साथ चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको अपडेट मिल जाएंगे, नहीं करेंगे तो आपको स्पेशली Examvat सर्च करके आना पड़ेगा। एंड लाइक तो कर ही दें, अगर आपको सेशन ठीक लगा हो, आपको लग रहा हो कि कहीं ना कहीं हमें लाइक करना चाहिए, डेफिनेटली करिए अगर अच्छा लगा हो तो। दूसरा जो है, आपके मन में क्वेश्चंस कोर्सेज को लेके हैं, उन कोर्सेज से रिलेटेड क्वेश्चंस बेझिझक पूछिए। और हाँ, मास्टर्स वालों, आपका कंपटीशन अब की बार और ज़्यादा होने वाला है, क्योंकि डीयू बन चुका है हिस्सा CUET PG का, और अब डीयू का हर स्टूडेंट जेएनयू अप्लाई जरूर करेगा, लगभग लगभग हर स्टूडेंट अप्लाई करेगा, क्योंकि वहां से कट ऑफ वाला सिलसिला अब खत्म हो चुका है। तो कहीं ना कहीं अब आपको और ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत है, जो खासकर CUET PG की तैयारी कर रहे हैं और जो जाना चाहते हैं देश के सबसे टॉप University Jawaharlal Nehru University में, उस पर अगर आप, उसमें अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं, so you have required to join this platform for the all information regarding to JNU and the other universities parallelly about the BHU and University of Hyderabad and all other universities. And हमारी जो टीम है, the all teachers from JNU, तो आप अपने कोर्सेज भी ज्वाइन कर सकते हैं, खासकर CUET UG and PG को लेके। And thank you very much जुड़ने के लिए। I wish कि आप JNU uh, का जो एंट्रेंस है उसे क्रैक कर पाएँ। My best wishes with you and definitely आप अपने सपनों को एक नई ऊंची उड़ान दे पाएँ। uh, मैं चाहूँगा कि आप में से बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हों जो आने वाले दिनों में विदेशों की यात्रा करें। और मुझे बहुत अच्छा लगा कुछ दिन पहले जब मेरे खुद का 2020 बैच में पढ़ाया हुआ एक स्टूडेंट जो जापानीज लैंग्वेज कर रहा था इफ्लू में, वो जब जापान गया एक साल की स्कॉलरशिप लेके, तो काफ़ी अच्छा लगा कि शायद कुछ बेहतर किया हमने इस सोसाइटी के लिए। खैर, दौर दोनों चलते हैं, जहाँ पे लोग आपको अप्रिशिएट भी करते हैं, लोग आपको क्रिटिसाइज भी करते हैं, और टीचर की ज़िंदगी में दोनों शामिल होते हैं। Thank you very much and I wish कि आप ज़रूर अप्लाई करें जेएनयू में। एंड जो टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं उनमें जो ये सेशन देख रहे हैं, मैं आशा करता हूँ कि आप में ज़्यादा से ज़्यादा उन सीट्स पे कब्जा करें। Thank you very much and again don't forget to join Examvat official on Telegram. Thank you very much.